पंजाबी सिंगर दिलजीत दोसाज के चाहने वाले सिर्फ इंडिया ही नहीं बलकि विदेश में बहुत हैं। फैंस उनके गाएगानों पर जूमने के लिए तयार रहते हैं और फिर कंसर्ट की बात आए तो टिक्टों के लिए पैसों की भी परवहा नहीं करते। लेकिन इस बार दिलजीत की इतनी महंगी टिकट को लेकर लोग नाराजगी जाहिर कर रही हैं। हाला कि बावजूद इसके दिलजीत के कॉंसर्ट की महंगी टिकटें भी मिनिटों में ही बिग गई। दिलजीत के कॉंसर्ट की महंगी टिकटों वाला मुद्दा फेमस डिजटल क्रियेटर और एक्ट्रेस सलोनी गौर ने उठाया और उस पर एक वीडियो भी शेयर की। सलोनी ने तो यहां तक कह दिया कि भाई 10,000 की टिकट से अच्छा 10,000 के जूते ले लो। चलिए आपको सलोनी की ही बात बताते हैं कि उन्होंने फैंस को क्या नसीहत दी। कॉंसर्ट में नजाने की नसीहत देते हुए सलोनी गौर कहती हैं। आज कल की जेनरेशन कॉंसर्ट पर बहुत ज़्यादा खर्च कर रही है। किसी को गाते हुए देखने के लिए इतनी महगे महगे टिकेट्स खरीद रही है। अगर आपको वो टिकेट मिलता भी है तो आपकी सीट ऐसी जगे होगी जहाँ पर आपको वो आदमी चीटी की तरह दिखेगा। आप दसजार का टिकेट लोगे इसे अच्छा आप दसजार के जूते ले लो। आपको बता दे कि सिंगर दलजीत दोसांज भारत में जल्दी दिल लुमिनाटी टूर करने जा रही है। दस शहरों में होने वाले इस कॉंसर्ट का फैंस में अलगी क्रेज है। और ये उत्सुकता इस कॉंसर्ट के नाम दिल लुमिनाती को लेकर भी है। लोग इसे अल्युमिनाटी से भी जोड रही है। दिल जीत के बारे में अक्सर ये बात कही जाती है कि वो एलुमिनाटी कम्यूटी के मेंबर हैं। बहुसे लोग ये क्या है? इसे नहीं जानते. तो चली आपको समझाते हैं क्या है ये community. कहा जाता है कि Illuminati एक secret society है जिसके सदस से अपनी हर ख्वाहिश पूरी कर सकते हैं. अक्सर बड़े celebrities के बारे में ये gossip चलती है कि वो Illuminati के सदस्से हैं. कई celebrities के वीडियोज को लेकर social media पर दावा किया जाता है कि वो Illuminati का खास sign बनाते हैं और उससे जुड़े हुए हैं. कई users का तो ये भी कहना है कि reality show बिग बॉज का logo जो तिरकोण में एक आँख है वो भी Illuminati का ही पृतिक है. Illuminati का हिस्सा है दिलजीत दोसांज. दिलजीत की इंटरनेट पर कई वीडियोज वाइरल हैं जिनमें वो अपने हाथों से तिरकोण का sign बनाते नजर आ रहे हैं. हाला कि सिडनी में एक concert के दोरान दिलजीत ने कहा था कि उन्होंने अपने हाथों से जो sign किया था वो crown चक्र का निशान था. इलुमिनाटी का नहीं. इस बार दिलजीत ने अपने concert का नाम ही इलुमिनाटी से जोड़ कर लिया है. अब ये publicity stunt भी हो सकता है और दिलजीत का इशारा भी. कई लोगों का मानना है कि अमेरिकी actors Angelina Jolie और pop star Boyonce भी इसकी member कही जाती है. कहा जाता है कि Angelina की film टॉमबा रेडर की कहानी भी इलुमिनाटी पर आधारित थी. Hollywood pop star Boyonce को भी इसका member माना जाता है क्योंकि concert के दोरान वो और उनके पती J.G. कई बार खास निशान बनाते हैं जिससे इलुमिनाटी से जोड़ा जाता है. ऐसा ही कुछ साइन बनाते हुए सिंगार रेहाना के वीडियोज भी काफी वाइरल होते हैं. लेकिन ये क्या है? आज ये भी एक रहस्य है. वैसे आपने कभी न कभी इलुमिनाटी का नाम, फिल्मों, किताबों और खूफिया कहानियों में सुना होगा. सिर्फ सेलेप्स के साथ ही नहीं बलकि अमेरिकी राष्टपती जेफ कैनेडी की हत्या से लेकर देशों के बीच युद्ध करवाने और सरकारे गिराने में इस कम्यूनिटी का हाथ रहा है. ऐसा कहा जाता है कि इस कहानी की शुरुआत साल 1748 मद यूरोप के राज्य बवेरिया से शुरू होती है. एक दिन एडम वाइस हप्ट का इस गाउं में जन्म हुआ. कहा जाता है कि उनके पूरवज यहूदी थे. बड़े होकर वो इंगलो साइड की युनिवर्सिटी में धार्मिक कानूनों के प्रोफेसर बन गए. अब बात ये थी कि वो जिस युनिवर्सिटी में काम करते थे वहां का प्रशासन पादरियों से चलाते थे लेकिन वाइस हप्ट खुद एक पादरी नहीं थे. एक मई 1776 को वाइस हप्ट और उनके चार चात्रों ने प्रतिग् इसका मेंबर नहीं हो सकता और इलुमिनाटी का प्रतीक उल्लू को बनाया गया. संगठन बनते ही लोग इससे जुड़ते गए, इसके सदस्से जासूसों की तरहे काम करते थे और अन्य संगठनों के सदस्सों का पता लगा कर उन्हें इलुमिनाटी के मेंबर्स बनाते थे आपने जब भी ये नाम सुना होगा उसके साथ एक तस्वीर भी देखी होगी एक पेरामेड जिसके उपर एक आँक बनी होती है ये पेरामेड ही इलुमिनाटी के स्ट्रेक्चर को दर्शाता है इलुमिनाटी में सदसिता के 13 लेवल थे जो तीन भागों में बटे थे इलुमिनाटी समाज में बड़ा परिवर्तन लाना चाहता था लेकिन कुछ सम्वाद इसके ठिकानों पर छापे मारी शुरू हो गई सरकार को कई गुप्त दस्तावेज मिले जो दिखाते थे कि ये संगठन वास्तों में विशुभर पर नियंत्रन प्राप्त करना चाहता था कहा तो ये भी जाता है कि इलुमिनाटी नास्तिक संगठन है और दूसरा कि ये शैतान की पूजा करते हैं वहीं फेमस होने के लिए शक्स यहां अपनी आत्मा बेशते हैं संगठन के प्रमुख एडम वाइस हाप्ट खुद को राजा मानते थे और स्पार्ट कस के नाम से पहचान रखते थे इन खुलासों के बाद इंग्लो स्टार्ड के ड्यूक ने इलुमिनाटी पर प्रतिबंद लगा दिया और वाइस हाप्ट को देश निकाला दे दिया इसके बाद उसे समाप्त मान लिया गया हाला कि सभी ऐसा नहीं मानते क्योंकि 21 सदी में भी इसके चर्चे हो रही है साल 1798 में इलुमिनाटी का भूत अमेरिका भी पहुँचा जब अमेरिकी राष्टपती जॉर्ज वाशिंग्टन ने एक चिठी में इलुमिनाटी के खतरे का जिक्र किया यहां तक कि अमेरिका के तीसरे राष्टपती थोमस जेफरसन पर इलुमिनाटी का सदत से होने का आरूप भी लगा 21 वी सदी में आज भी लोग मानते हैं कि ये संगठन जिन्दा है और लोग सीक्रेट रहकर इसमें काम करते हैं जो भी इसका सदत से बनता है ये लोग उसे हर तरह से जिताने की कोशिश करते हैं हाला कि ये सब इंटरनेट के माध्यम से बताई गई जानकारी है इसमें कितनी सच्चाई है कोई नहीं जानता ऐसे ही और वीडियो के लिए आप नारी के पेज को यूट्यूब पर सब्सक्राइब फेस्बूक पर लाइक और इंस्टा पर फॉलो करना ना भूलें